हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों आज है 16 नवंबर और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 16 नवंबर 2020 के करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो बहुत ही अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन की गई है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों के पास और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पर और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो। चलिए दोस्तों बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चन की। लास्ट डे का हमारा पहला क्वेश्चन था, विश्व दयालुता दिवस कब मनाया जाता है, वर्ल्ड काइंडनेस डे। तो ये मनाया जाता है दोस्तों तेरह नवंबर को। अगला, हाल ही में टिल वी विन नामक पुस्तक किसने लिखी? इस पुस्तक को लिखा रणदीप गुलेरिया ने, जो कि एम्स के डायरेक्टर हैं। इन दोनों ही क्वेश्चन के बारे में काफ़ी लोगों ने बहुत अच्छे से डिटेल में आंसर किया है, ऐसे ही आप लोग भी डिटेल में आंसर किया करो। चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, झारखंड स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों झारखंड स्थापना दिवस प्रत्येक वर्ष 15 नवंबर को मनाया जाता है और अभी हाल ही में 15 नवंबर को मनाया गया झारखंड का स्थापना दिवस और इस बार झारखंड का दोस्तों 20वां स्थापना दिवस मनाया गया। कौन सा? 20वां स्थापना दिवस मनाया गया। एक्चुअली में 15 नवंबर को सन 2000 में, कब? 15 नवंबर सन 2000 में बिहार से अलग हुआ था झारखंड और जब अलग हुआ था तब ये 28वां राज्य बना था, 28वें राज्य के रूप में अलग हुआ था झारखंड। अभी इसी महीने में दोस्तों 27वें राज्य के बारे में भी मैंने आपको बताया था, 27वें राज्य के रूप में अलग हुआ था उत्तराखंड। कब वो अलग हुआ था? वो 9 नवंबर को अलग हुआ था, ठीक है, 9 नवंबर सन 2000 को, उसी वर्ष वो भी अलग हुआ था। तो वो उत्तर प्रदेश से अलग हुआ था और इधर कुछ दिन बाद यानी 6 दिन बाद 15 नवंबर को 28वें राज्य के रूप में अलग हुआ झारखंड। क्लियर है बिल्कुल। झारखंड दोस्तों इसको जंगल की भूमि भी कहा जाता है, इसे बुशलैंड के नाम से भी जाना जाता है। ये दो पॉइंट भी याद रखेंगे आप लोग, बुशलैंड भी कहा जाता है इसे, इसे जंगल की भूमि के नाम से भी जाना जाता है। ओके, एक नवंबर को अभी बहुत सारे राज्यों के स्थापना दिवस मनाए गए, मैंने आपको बताया था 7 से 8 राज्यों के स्थापना दिवस मनाए गए। 9 नवंबर को उत्तराखंड का और 15 नवंबर को झारखंड स्थापना दिवस, 20 नवंबर को विश्व बाल दिवस। इंपॉर्टेंट डेज जो भी नवंबर मंथ के हैं, अभी कल ही मैंने आपका रिवीजन कराया हुआ था, तो आज आपकी बारी है, आज आप लोग लिख डालो जो भी इंपॉर्टेंट डे हैं नवंबर मंथ से, उनको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दो। चलिए बात करते हैं झारखंड की। झारखंड देखिए दोस्तों मैप में ये रहा झारखंड, रांची यहाँ की है राजधानी। हेमंत सोरेन जी यहाँ पर हैं करंट टाइम पर chief minister, Jharkhand Mukti Morcha party से हैं ये। गवर्नर हैं द्रौपदी मुर्मू। देखिए झारखंड दोस्तों ये रहा झारखंड, ये बिहार से अलग हुआ 15 नवंबर सन 2000 को। ओके, किससे किससे अपना बॉर्डर शेयर करता है? थोड़ा सा यूपी से भी बॉर्डर शेयर करता है, बिहार से शेयर करता है, वेस्ट बंगाल से, उड़ीसा से और छत्तीसगढ़ से अपना बॉर्डर शेयर करता है। झारखंड हाई कोर्ट की बात की जाए तो झारखंड हाई कोर्ट के करंट टाइम पर चीफ जस्टिस हैं रवि रंजन। कौन है? रवि रंजन जी हैं यहाँ के करंट टाइम पर चीफ जस्टिस। नेक्स्ट बात करते हैं अगला, आईआरसीटीसी ने कब भारत दर्शन यात्रा शुरू करने की घोषणा की? तो आईआरसीटीसी ने दोस्तों भारत दर्शन यात्रा शुरू करने की घोषणा की है दिसंबर 2020 से। भारत दर्शन यात्रा, ये दोस्तों भारत दर्शन यात्रा या भारत दर्शन भारत दक्षिण यात्रा के नाम से भी जानी जाएगी। इसके तहत दोस्तों स्पेशल ट्रेनें चलाई जाएंगी 12 दिसंबर से 18 दिसंबर तक। कहाँ से चलाई जाएंगी? हैदराबाद और सिकंदराबाद से। तो इसकी थीम रखी गई है, थीम के अकॉर्डिंग आप लोग समझेंगे, बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इसकी थीम है सो इंडिया टू इंडियंस, यानी भारतीयों को भारत का दर्शन कराना या दर्शन, भारत के दर्शन। तो show India to Indians theme से ही आपको समझ में आ रहा है कि जो भी भारतीय पर्यटक हैं उनको भारत के जो भी विभिन्न स्थानों पर पर्यटन क्षेत्र हैं, पर्यटन स्थल हैं, उनकी यात्रा कराई जाएगी। तो इसीलिए भारत दर्शन यात्रा शुरू की गई है। भारतीयों को, भारतीय पर्यटकों को भारत में ही स्थित जो तीर्थ स्थल हैं या फिर पर्यटन स्थल हैं उन तक यात्रा कराने के लिए आईआरसीटीसी ने ये पहल शुरू की है, एक स्पेशल ट्रेन शुरू की है। क्लियर? दिसंबर में ये शुरू की जाएगी। आईआरसीटीसी आया है, इसके बारे में जानते हैं। इसका फुल फॉर्म बहुत पूछा जाता है आईआरसीटीसी का। आईआरसीटीसी का फुल फॉर्म होता है Indian railway catering and tourism corporation. इसकी शुरुआत दोस्तों हुई 1999 से। ये भारतीय रेलवे का ही एक सहायक संगठन है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में कहाँ पर बच्चों के लिए विश्व का पहला पुस्तकालय खोला गया? तो अभी हाल ही में बच्चों के लिए विश्व का पहला पुस्तकालय खोला गया दोस्तों कोलकाता में। कहाँ पर? कोलकाता में। ये पश्चिम बंगाल परिवहन निगम और A P J Anand, A P J Anand children's library के सहयोग से डेवलप किया जा रहा है। इसमें दोस्तों बच्चों के लिए लगभग एक हज़ार से ज़्यादा पुस्तकें होंगी इस लाइब्रेरी में। तो बच्चों के लिए विश्व की पहली लाइब्रेरी कोलकाता में खोली जा रही है। चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश ने कलई गनर करुणानिधि नाश्ता योजना शुरू की? तो अभी हाल ही में पुडुचेरी ने दोस्तों शुरू की है कलई गनर करुणानिधि नाश्ता योजना। ये कलई गनर करुणानिधि नाश्ता योजना क्या है? इस योजना के तहत होगा ये कि स्कूली छात्रों को, स्टूडेंट्स को फ्री में नाश्ते की सुविधा प्रदान की जाएगी। तो अभी तो कम स्कूल खुले हैं क्योंकि कोरोना की वजह से ज़्यादा जगहों पर स्कूल नहीं खुले हैं, लेकिन पूरी तरीके से जब यहाँ पर स्कूल खुल जाएंगे तो टोटल 419 स्कूलों में अस्सी हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो होंगे उनको मुफ्त में नाश्ते कराए जाएंगे इस कलई गनर करुणानिधि नाश्ता योजना के तहत। ये योजना दोस्तों करुणानिधि जी के, एम करुणानिधि जी के नाम पर शुरू की गई है। एम करुणानिधि जी का नाम तो आपने ज़रूर सुना होगा कभी ना कभी। ये द्रमुक पार्टी के अध्यक्ष थे, हालांकि अब इनका निधन हो चुका है एम करुणानिधि जी। तो इन्हीं के नाम पर ये शुरू किया गया है, ठीक है, पुडुचेरी सरकार के द्वारा। पुडुचेरी आया है तो पुडुचेरी देख लीजिए मैप में दोस्तों, ये रहा पुडुचेरी भारत में, जहाँ जहाँ पर रेड कलर का डॉटेड है ये पुडुचेरी है, ठीक है। पुडुचेरी के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं किरण बेदी जी। किरण बेदी दोस्तों ये अभी बीजेपी पार्टी से यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, लेकिन ये भारत की पहली महिला आईपीएस थी, ये भी आपको याद रखना चाहिए। यहाँ के सीएम हैं वी नारायण स्वामी। कौन है? वी नारायण स्वामी। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला, प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक संजय कुमार मिश्रा का कार्यकाल कितना बढ़ाया गया? तो दोस्तों संजय कुमार मिश्रा जी का कार्यकाल एक ईयर के लिए, एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक के रूप में। प्रवर्तन निदेशालय यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, तो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के ये निदेशक हैं, डायरेक्टर हैं और इनकी नियुक्ति हुई थी 2018 में। 2018 में 19 नवंबर को हुई थी इनकी नियुक्ति। तब इन्हें नियुक्त किया गया था दो वर्षों के लिए, यानी 2020 में इनका कार्यकाल समाप्त होने वाला था। अब एक वर्ष के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है, तो अब ये 2021 में रिटायर होंगे, यानी इनका अब कार्यकाल कितना हो गया, तीन वर्षों का हो गया। ठीक है, तो प्रवर्तन निदेशालय के ये निदेशक है संजय कुमार मिश्रा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि आपने देखा होगा सुशांत सिंह राजपूत के मामले में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है ये आया था काफ़ी ज़्यादा चर्चे में। एक इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट आया था चर्चे में और एक आया है चर्चे में दोस्तों नारकोटिक कंट्रोल बोर्ड एनसीबी। इसे भी ध्यान रखना है, इन दोनों के बारे में आपको ध्यान रखना है। सीबीआई के बारे में तो आप, आपको पता ही होगा, तो इस वजह से इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसकी स्थापना हुई एक मई उन्नीस सौ छप्पन को। उन्नीस सौ छप्पन को एक मई को इसकी स्थापना हुई। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और डायरेक्टर कौन है? संजय कुमार मिश्रा। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण ने किस विनियमन को मंजूरी दी? तो अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण ने दोस्तों आईएफएससी बैंकिंग विनियम 2020 को मंजूरी दी है। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण यानी international financial service centre authority, इसे शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे तो आपको आराम से समझ में आ जाएगा, आईएफएससी। आईएफएससी का यूज आप कहाँ पर करते हो? जब भी बैंक ट्रांसफ़र करना होता है, कोई किसी बैंक के पास पैसे ट्रांसफ़र करना है किसी बैंक अकाउंट में, तो आपको उस बैंक का आईएफएससी कोड डालना ही होता है। तो उस बैंक का आईएफएससी कोड दोस्तों इसी अथॉरिटी के द्वारा, इसी प्राधिकरण के द्वारा अप्रूव किया गया रहता है, दिया गया रहता है उस बैंक को, ठीक है, उस बैंक के लिए जारी किया गया रहता है। तो यानी कि कह सकते हैं ये जो अथॉरिटी है आईएफएससी जो है, इसने अपना एक नया बैंकिंग विनियमन जारी किया है, ठीक है, इसको मंजूरी दी है। जैसे संविधान में होता है संशोधन होता है या फिर कोई नया संविधान लागू करना होता है, कोई अपडेट होता है, सेम वैसे ही समझिए आप लोग कि इन्होंने भी अपने नियमों में कुछ अपडेट किया है, कुछ बदलाव किया है अपने रूल्स और रेगुलेशंस में, और इसे नाम दिया है आईएफएससी बैंकिंग विनियमन 2020। क्लियर? चलिए, नई दिल्ली में भी एक बैठक आयोजित हुई थी, उसी में इसके लिए मंजूरी मिली है। अगला है, हाल ही में किस मंत्रालय ने हैशटैग लोकल फॉर दिवाली अभियान शुरू किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों केंद्रीय वस्त्र मंत्रालय ने हैशटैग लोकल फॉर दिवाली अभियान शुरू किया है। ये hashtag local for Diwali campaign जो है दिवाली के अवसर पर शुरू किया गया। क्यों शुरू किया गया है? जिससे जो हस्तकला बुनकर हैं, जो इंडिया के हैंडलूम बुनकर हैं, उनको बढ़ावा दिया जा सके, उनका, उनके प्रोडक्ट का प्रचार प्रसार किया जा सके, और जिससे उनकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार किया जा सके। तो इसी वजह से hashtag local for Diwali campaign शुरू किया गया है। किसके द्वारा? केंद्रीय वस्त्र मंत्रालय के द्वारा। अब देखिए, वस्त्र मंत्रालय यानी कपड़ा मंत्रालय, केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय की मंत्री कौन है? तो वो हैं स्मृति ईरानी जी। और स्मृति ईरानी जी को एक और प्रभार मिला है मंत्रालय का, किसका? महिला और बाल विकास मंत्री भी हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जेरी जॉन रोलिंग्स का तिहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो दोस्तों ये थे घाना के राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति जेरी जॉन रोलिंग्स, इनका तिहत्तर वर्ष की उम्र में अभी हाल ही में निधन हो गया। घाना के पूर्व राष्ट्रपति थे, दो बार ये राष्ट्रपति रह चुके हैं घाना के। घाना दोस्तों एक अफ्रीकन कंट्री है। कौन सी? अफ्रीकन कंट्री है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में ये एक कंट्री है, एक देश है घाना। चलिए वर्ल्ड मैप में देख लेते हैं घाना है कहाँ पर। ये दोस्तों सबसे पहले ये रहा हमारा प्यारा भारत। यहाँ से हम लोग आएंगे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, अफ्रीका महाद्वीप में। तो इस साइड में आपको दिख जाएगा घाना, ठीक है, पश्चिम साइड में ये रहा घाना। घाना की राजधानी होती है दोस्तों एक्रा। क्या होती है? एक्रा होती है यहाँ की राजधानी। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं नाना अकुफो, नाना अकुफो एडो यहाँ के हैं करंट राष्ट्रपति, करंट प्रेसिडेंट। और अभी पूर्व प्रेसिडेंट जो थे यहाँ के जेरी जॉन रोलिंग्स, उनका निधन हो गया है। ओके, अगला है, किस खिलाड़ी ने टर्किश ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीतकर विश्व चैंपियनशिप अपने नाम किया? तो अभी हाल ही में Turkish Grand Prix F1 race जीत करके वर्ल्ड चैंपियनशिप अपने नाम कर लिया है लुइस हैमिल्टन ने। लुइस हैमिल्टन ने Turkish Grand Prix F1 race भी जीत ली है और इसी को जीतने के साथ ही 2020 का जो वर्ल्ड चैंपियनशिप था F1 race का, फार्मूला वन रेस का, उसको भी जीत लिया है लुइस हैमिल्टन ने। लुइस हैमिल्टन दोस्तों मर्सिडीज के खिलाड़ी हैं, ब्रिटेन के ये रहने वाले हैं। टर्किश F1 race जीत लिए हैं। लुइस हैमिल्टन का दोस्तों ये सातवां वर्ल्ड चैंपियनशिप था F1 race का और सात बार ही माइकल शूमाकर ने भी रिकॉर्ड बनाया था सात बार वर्ल्ड चैंपियनशिप जीतने का अपने कैरियर में। तो माइकल शूमाकर के भी रिकॉर्ड की बराबरी इन्होंने कर ली है लुइस हैमिल्टन ने। तो ध्यान रखिएगा, सात बार वर्ल्ड चैंपियनशिप F1 race के लुइस हैमिल्टन जीत गए हैं। अच्छा, एक और माइकल शूमाकर के रिकॉर्ड के बारे में मैंने आपको बताया था। अभी तक क्या था, माइकल शूमाकर सबसे ज़्यादा दुनिया में F1 race जीतने वाले व्यक्ति थे, लेकिन लुइस हैमिल्टन ने उनको पीछे कर दिया है। लुइस हैमिल्टन की कैरियर की ये चौरानवेवीं जीत थी, चौरानवे रेसेस ये जीत चुके हैं। और माइकल शूमाकर जो थे उन्होंने 91 रेसेस जीती हुई थी अपने पूरे करियर में, लेकिन अब लुइस हैमिल्टन 94 रेसेस के साथ बहुत आगे आ चुके हैं। नेक्स्ट बात करते हैं। अगला, हाल ही में किस प्रसिद्ध अभिनेता का निधन हो गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों सौमित्र चटर्जी का निधन हो गया। किसका?
सौमित्र चटर्जी का निधन हो गया। काफ़ी फेमस ये भारतीय एक्टर थे, अभिनेता थे, इनका निधन हो गया है। इन्हें कई अवार्ड्स भी मिल चुके हैं और मैंने आपको बताया है अगर नागरिक सम्मान मिला हो किसी को तो वो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है निधन से रिलेटेड क्वेश्चंस में। तो इनको नागरिक सम्मान भी मिला हुआ है। 2004 में इनको मिला था पद्म भूषण, ठीक है। इसी के साथ ही 2006 में ये नेशनल अवार्ड पाए थे, नेशनल फिल्म अवार्ड पाए थे। 2012 में इन्हें मिला था दादा साहब फाल्के अवार्ड, जो कि फिल्म के क्षेत्र का सबसे बड़ा अवार्ड होता है। तो 2012 में मिला था इनको सौमित्र चटर्जी को। तो इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट बात करते हैं अगला, हाल ही में रिलायंस रिटेल ने किस कंपनी की 96% हिस्सेदारी खरीदी? तो अभी हाल ही में रिलायंस रिटेल वेंचर्स लिमिटेड ने दोस्तों अर्बन लैडर की, अर्बन लैडर की 96% हिस्सेदारी खरीदी है। अर्बन लैडर दोस्तों एक ये फर्नीचर की कंपनी है और इसकी 96% हिस्सेदारी अभी हाल ही में रिलायंस रिटेल्स वेंचर्स लिमिटेड ने खरीदी है। कितने में? एक सौ बयासी दशमलव एक दो करोड़ रुपए में, एक सौ बयासी दशमलव एक दो करोड़ रुपए में। अच्छा, 4% तो रिलायंस रिटेल वेंचर्स के पास पहले ही था, 96% अब भी खरीद लिए हैं, तो टोटल कितना हो गया? 100%। यानी पूरी की पूरी 100% हिस्सेदारी किसके पास आ गई? रिलायंस रिटेल्स वेंचर्स लिमिटेड के पास। इसे भी आपको ध्यान रखना है। रिलायंस रिटेल वेंचर्स दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का ही एक पार्ट है और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के चेयरमैन हैं मुकेश अंबानी, एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति। तो बस दोस्तों ये तो थे आज के दिन के करंट अफेयर के क्वेश्चंस। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। शेयर करके दोस्तों अपना सपोर्ट दिखाइए हमें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। इसकी क्विज आपको मिल जाएगी एमजेटी ऐप पर। एमजेटी ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग उस लिंक से डाउनलोड करेंगे तो आपको ऐप मिल जाएगा। इस वीडियो की पीडीएफ दोस्तों आप लोग वन लाइनर फॉर्म में भी डाउनलोड कर सकते हो और वन लाइनर फॉर्म में आपको इमेजेस भी प्रोवाइड की जाती हैं। इमेज आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड किया जाता है, वहाँ पर डेली डिस्कशन होता है, लोग वहाँ पर अपने अपने क्वेश्चंस भेजते हैं, सॉल्व सॉल्यूशन करते हैं, कोई भी प्रॉब्लम होती है एक दूसरे के डाउट्स क्लियर करते हैं। तो आप लोग टेलीग्राम पर MJT Education या फिर Mishra ji technical MJT education search करेंगे तो मिल जाएगा। इक्कीस दशमलव छः हज़ार सब्सक्राइबर हैं, उसी ग्रुप को आपको ज्वाइन कर लेना है। वहाँ पर आपको बहुत सारे स्टडी मटेरियल कंटेंट मिलते रहेंगे, तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए। बात करते हैं आज के आपके लिए क्वेश्चंस की। पहला क्वेश्चन है आपके लिए, विश्व डायबिटीज़ दिवस कब मनाया जाना शुरू हुआ? अगला, भारत ने किस देश के साथ एस फोर हंड्रेड मिसाइल सौदा समझौता किया हुआ है? तो दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दोनों के बारे में आपको जो पता हो कोशिश कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल में पॉइंट्स लिखने का। चलिए दोस्तों बस फिलहाल रखते हैं इतना ही वीडियो में। इन दोनों वीडियोस को भी देख लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये नया चैनल है MJT Education 2.0, इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।